अभी नेता अक्षय कुमार की आगामी फिल्म OMG2 मूवी को लेकर दत्या से पंडित प्रदीप मिश्रा का बड़ा बयान सामने आया है पंडित प्रदीप मिश्रा ने कहा कि फिल्म मैं श्रंकर भगवान को कचोडी की दुकान पर कचोडी मांगते हुए बताया क्या है कभी तुम्हारे बाप को कचोडी मांगते हुए दिखाते तो मुझे बड़ी प्रश्रंशा होती देखे एक भास रिपो फिल्मों OMG2 को लेकर साधु संतों में गुस्सा कथा बाचक प्रदीप मिश्रा ने फिल्म को लेकर दिया बयान फिल्म नर्माताओं को पंडित प्रदीप मिश्रा की दो टू तुम्हारे बाप को कचोरी मांगते दिखाते तो प्रश्रंशा होती रास्टिय कथा बाचक पंडित प्रदीप मिश्रा की पार्थिव ईश्वर्ड शिव महापुरान की कथा दस अगस्त से चौदा अगस्त प्रदीप मिश्रा ने कहा कि फिल्म में शंकर भगवान को कचोरी की दुकान पर कचोरी मांगते हुए बताया गया है कभी तुमारे बाप को कचोरी मांगते हुए दिखाते तो मुझे बड़ी प्रश्रंशा होती फिल्म बन गई उस फिल्म में शंकर भगवान को कचोरी की दुकान पर से कचोरी मांगते हुए बता दिया कभी तुमारे बाप को कचोरी मांगते हुए किसी दुकान पर दिखाते तो मुझे भी प्रसंदता हो देवदी देव महादेव को तुम कचुड़ी मांगते हुए दिखा रहे हैं देवदी देव महादेव को तुम दर्वाजे पर भीक मंगते हुए दिखा रहे हैं हमको पसंद नहीं है मारा अगर कोई हनमान जी का रूप रक्तर कोई राम जी का रूप रक्तर कोई संकर का रू होता इस प्रत्वी पर तुमआरे मनोरंजन के लिए पेदा नहीं हुए तुमारे जीवन के अंकार का भंजन करने के लिए अपरनल na का अप्मान हो अमारे सानतन धर्म को नीचे दिखाया जाए यह कथा धतिया जी नहीं थी केवल आदायनिय, ग्रहमंत्री जी, नरुतम मिश्रा जी ने एक फिलम आई थी और उस फिलम का विरोद करा और उसकी क WILLिपिंग हमारे पास आई तो हमने समीर जी से कहा धतिया में दे दो बस इस बात पर यह कथा धतिया मेरा कुल मलाकर देखा जाए तो अभी ने तक शेकुमार की आगामी फिल्म OMG टू मूवी को लेकर दतिया में पंडित प्रदीप मिश्रा का बड़ा वयान सामने आया है वंडित प्रदीप मिश्रा ने कहा कि फिल्म में शंकर भगवान को कचोड़ी की दुकान पर कचोड़ी मांगते हुए बताया गया है कभी तुमारे बाप को कचोड़ी मांगते हुए दिखाते तो मुझे बड़ी प्रशनशा होती विवरो रिपोर्ट आप नियूस दद्या